ऑलवेज welcome साथियों, Digital class हमेशा आपके साथ। साथियों, अपनी Fluid Mechanics and machines की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है वो सारे नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि अपनी strength of material series आपका इंतजार कर रही है नोट्सों के साथ, आपका टाइम सेव करने के लिए नोट्स आपको अवेलेबल हैं पीडीएफ फॉर्मेट में। अब तक साथियों हम पिछली वीडियोज़ में अध्ययन कर चुके थे वेलोसिटी पोटेंशियल फंक्शन के बारे में। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं स्ट्रीम फंक्शन के बारे में, जिसे साथियों साई से प्रदर्शित किया जाता है और ये टू डी के लिए एक्सप्रेस किया जाता है। इसकी एग्जैक्ट वैल्यू साथियों ज़्यादातर टू डी के लिए स्टडी की जाती है, थ्री डी के लिए थोड़ा टफ लगता है, इसलिए ज़्यादातर स्टडी इस पर टू डी फ्लो के लिए की जाती है। अब तक हमने जाना था साथियों वेलोसिटी पोटेंशियल फंक्शन फाई से जैसे एक्सप्रेस किया जाता है, उसका डिफ्रेंशिएशन किया जाता था किसी डायरेक्शन में, तो उस डायरेक्शन में उसकी वेलोसिटी दे देता था साथियों। अब हम चाहते हैं कोई ऐसा फंक्शन हो जिसका हम डिफ्रेंशिएशन करें और अपोजिट डायरेक्शन में, या कहें आप इस प्रकार परपेंडिकुलर डायरेक्शन में आप इस एक्स के सापेक्ष डिफ्रेंशिएशन करें तो आपको वाई, जिधर वाई डायरेक्शन है उधर कितनी वेलोसिटी होगी साथियों, तो इस प्रकार वाई डायरेक्शन में फ्लूइड की वेलोसिटी दे दे। और यदि आप वाई डायरेक्शन के सापेक्ष इसका डिफ्रेंशिएशन करें तो आपको ये एक्स डायरेक्शन में वेलोसिटी बताएं। कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, इस प्रकार का फंक्शन हम ड्राइव करना चाहते हैं साथियों, तो इस प्रकार की थॉट के साथ शुरुआत करते हैं इस साई को पढ़ने के लिए। स्ट्रीमलाइन फंक्शन है जो, इसमें साथियों अब आपको पता चल चुका है जिस डायरेक्शन के साथ आप वेलोसिटी मेजरमेंट लेना चाहते हैं, वेलोसिटी फाइंड करना चाहते हैं, तो अपोजिट डायरेक्शन की आपको वेलोसिटी बताएगी, उसका पार्शियल डिफरेंशिएशन किया जाएगा जब। लेकिन एक शर्त और है, दोनों साथियों पॉजिटिव नेगेटिव वैल्यू देंगे। यदि एक्स डायरेक्शन के सापेक्ष आप अवकलन कर रहे हैं तो वाई डायरेक्शन में आप या तो पॉजिटिव वैल्यू ले सकते हैं या फिर नेगेटिव वैल्यू ले सकते हैं। तो इसके अपोजिट इधर नेगेटिव लेनी पड़ेगी या पॉजिटिव लेनी पड़ेगी, एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव। इस प्रकार से साथियों इनकी वैल्यू अलग अलग होती हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, कोयल की आवाज़ आ रही है शायद आपको। यहाँ आप देख सकते हैं साथियों पार्शियल डिफरेंशिएशन हो रहा है वाई के सापेक्ष, तो आपको वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन की मिल रही है। यहाँ पर साइन आपको प्रदर्शित कर रहे हैं ब्रैकेट में प्लस माइनस और यहाँ पर माइनस प्लस, अपोजिट है साथियों। आप चाहें तो इसे प्लस ले सकते हैं तो इसे माइनस लेंगे, यदि इसे आप माइनस ले रहे हैं तो ये प्लस ही होगा, यदि इसको आप माइनस लेंगे तो ये प्लस होगा। साथियों स्ट्रीम फंक्शन भी रोटेशनल फ्लो के लिए डिफाइन किए जाते हैं, तो चलिए जान लेते हैं स्ट्रीम फंक्शन जिसे साई से प्रदर्शित किया जा रहा है, टू डी के लिए हम स्टडी कर रहे हैं। For two D X Y plane incompressible flow, a stream function is defined as a scalar function of space and time such that, इस प्रकार आप कह सकते हैं partial differentiation with respect to any direction gives component of velocity in normal direction of that direction. जैसा आपको बताया था किसी डायरेक्शन के सापेक्ष आप अवकलन करना चाहते हैं यदि इसके सापेक्ष, तो इसके इस डायरेक्शन की आपको वेलोसिटी पता चलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं साथियों इसकी कंडीशन, For two D incompressible flow stream function exist and defined by, exist करेगा साथियों ये अपना फंक्शन है जो स्ट्रीम फंक्शन, और किस प्रकार डिफाइन होगा, u is equal to plus minus doh psi divided by doh y, या v के लिए आप इस प्रकार एक्सप्रेस कर सकते हैं v is equal to minus plus doh psi divided by doh x। इस प्रकार साथियों ये अपोजिट डायरेक्शन की वेलोसिटी दे देंगे आपको, एक नेगेटिव होगी एक पॉजिटिव होगी। ये साथियों स्ट्रीमलाइन फंक्शन है, जैसा कि आप जानते हैं स्ट्रीमलाइन तो आपने डिटेल में पढ़ी है। इस प्रकार कोई फ्लो हो रहा हो साथियों तो इस प्रकार की लाइन बन जाती है जिन्हें स्ट्रीमलाइन के नाम से जाना जाता है साथियों। इस प्रकार से इन्हीं का ये फंक्शन है। जैसा कि साथियों हम जानते हैं फॉर इनकम्प्रेसिबल फ्लो के लिए कंडीशन होती है साथियों। इस प्रकार आप देखेंगे del operator dot velocity vector is equal to zero, या फिर आप इसे इस प्रकार लिख सकते हैं साथियों doh u divided by doh x plus doh v divided by doh y plus doh w divided by doh z is equal to zero. इसको आप टू डी में लेना चाहिए, थ्री डी के लिए है साथियों, तो जेड डायरेक्शन हटा देंगे तो अपने लिए सिर्फ दो डायरेक्शन बचेंगे और वो जीरो के बराबर कर लेते हैं साथियों। अब इसमें u और v की वेलोसिटी हम पुट कर देते हैं, एक को हम पॉजिटिव ले रहे हैं साथियों, दूसरी नेगेटिव है। आप चाहें तो पहली वाली को नेगेटिव ले सकते हैं, सेकंड वाली को पॉजिटिव ले सकते हैं। Doh x doh divided by doh x bracket में वेलोसिटी की जगह लिख रहे हैं साथियों doh psi divided by doh y plus doh divided by doh y bracket में minus doh psi divided by doh x is equal to zero. अब इसको साथियों आप इस प्रकार लिख सकते हैं आगे, ये जीरो के बराबर है तो इनका मल्टीप्लाई कर लेंगे आप साथियों, ये डबल ऑर्डर डिफरेंशिएशन हो जाएगा, पार्शियल डिफरेंशिएशन, नीचे डिफरेंशिएशन होगा पार्शियल डिफरेंशिएशन एक्स के सापेक्ष और वाई के सापेक्ष। इसे आप doh square psi divided by doh x into doh y minus doh square psi divided by doh x doh y, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं साथियों। इनमें माइनस साइन आ रहा है और ये एक दूसरे को इस प्रकार कैंसिल कर देंगे, अपनी कंडीशन जीरो आ जाएगी साथियों, जो कि ये कंडीशन थी अपनी फॉर इनकम्प्रेसिबल फ्लो। ये वेलोसिटी पुट करने के बाद भी हमें जीरो प्राप्त होता है, ये सेटिस्फाई करती है इसको साथियों। तो अपना फ्लो इनकम्प्रेसिबल हुआ साथियों। For two D X Y plane irrotational flow, अब जान लेते हैं इरोटेशनल फ्लो के लिए फ्लो इरोटेशनल है या नहीं है। For two D X Y plane irrotational flow हम जानते हैं साथियों, या तो आप एंगुलर वेलोसिटी से या वोर्टिसिटी से एक्सप्रेस कर सकते हैं। हम टू डी प्लेन के लिए पढ़ रहे हैं साथियों एक्स और वाई, तो हम ओमेगा जेड लिख सकते हैं या ओमेगा एक्स वाई लिख सकते हैं साथियों। Omega z is equal to doh v divided by doh x minus doh u divided by doh y is equal to zero. ये जीरो के बराबर होता है साथियों, ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी तो फिर वो इरोटेशनल होगा। अब यहाँ पर भी यू और वी की वैल्यू पुट कर देते हैं साथियों, तो यहाँ पर आप चाहें तो ये वाला माइनस ले सकते हैं, ये वाला माइनस ले सकते हैं। इस प्रकार हमने यहाँ सेकंड वाला माइनस ले लिया है साथियों, तो यहाँ पर doh divided by doh x ब्रैकेट में do psi divided by do x minus do divided by do y bracket में minus do psi divided by do y. इस प्रकार साथियों इन वैल्यू को हम सॉल्व करते हैं तो ये पॉजिटिव कर देगा, दोनों वैल्यू पॉजिटिव हो जाएंगे अपनी। Do square psi divided by do square psi divided by do x square plus do square psi divided by do y square is equal to zero साथियों। इस प्रकार से ये इक्वेशन हमें प्राप्त हो जाती है। इसमें से आप चाहें तो साई कॉमन ले सकते हैं और इसको जीरो के बराबर रख सकते हैं साथियों। अब इसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं, ये डेल ऑपरेटर है साथियों, तो del square psi is equal to zero. जैसा कि हम जानते हैं साथियों, इस तरह की इक्वेशन लाप्लास इक्वेशन है, ये इस लाप्लास इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही है। हमें लाप्लास इक्वेशन प्राप्त हुई है तो अब हम कह सकते हैं गारंटी के साथ ये फ्लो रोटेशनल है और इनकम्प्रेसिबल फ्लो है साथियों। उम्मीद करते हैं साथियों वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे समझ में आई होगी। ये सीरीज़ आप एंजॉय कर रहे होंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर कर भी चैनल को सपोर्ट कर रहे होंगे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।